हे गाइस, आप देख रहे हैं gph books. फ्रेंड्स, IGNOU की तरफ से आप सभी के लिए datesheet रिलीज़ कर दी गई है। सभी स्टूडेंट्स को एक राहत की न्यूज़ मिली है। आज आपके दिसंबर 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशंस जो फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं, उनके लिए datesheet रिलीज़ हो गई है। सो आप सभी का इंतज़ार ख़त्म हो गया। Now you programme के अकॉर्डिंग datesheet बना सकते हैं। Friends, you can note it down और उसी अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशंस कर सकते हैं, अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी बताई गई हैं, गाइडलाइंस भी बताई गई हैं, जिनके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। सो मेक श्योर कि आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो। और अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो I request कि आप कर लीजिए और press the bell icon as well friends, क्योंकि जितने भी हम वीडियोस अपलोड करते हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको तभी मिलेंगे और आप कोई भी इंफॉर्मेशन स्किप नहीं करेंगे रिलेटेड टू the IGNOU और your programme. सो चलिए मैं आपको datesheet दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, ये है IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट, आपको इसको लॉगिन करना है W W W dot ignou dot A C dot in. यहाँ पर आप अलर्ट सेक्शन में रेड कलर से लिखा हुआ देखेंगे date sheet for conduct of December 2021 term end examination fourth March to eleventh April 2022। Yes friends, eleventh April, जैसा कि आप जानते हैं जब रीजनल सेंटर्स की तरफ से डेट बताई गई थी exams के लिए तब नाइन्थ ऑफ अप्रैल बताई गई थी, बट अभी टू डेज एक्सटेंड कर दिए गए हैं। इसीलिए जब IGNOU ने last notification, official notification release किया था तो starting date of the examination was told, but आपके exams कब ख़त्म होंगे ये इसमें नहीं बताया गया था, जो कि आज datesheet रिलीज़ करने पर आपको बताया गया है। आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप datesheet को ओपन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये datesheet हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेट कर दी है। अगर आप IGNOU से जुड़ी हुई फास्टेस्ट न्यूज़ पाना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए अब बात करते हैं आपकी datesheet के बारे में। फोर्टीन फरवरी आज के दिन इसको रिलीज़ किया गया है और यहाँ पर आपको बताया गया है, इंस्ट्रक्शंस आपको बताई गई हैं कि आपके जो भी हेल्थ और सेफ्टी है स्टूडेंट्स की स्ट्रिक्टली फॉलो की जाएंगी फ्रेंड्स। तो उसमें आपको कोई भी डाउट नहीं रखना, आपका सैनिटाइज़र, आपका मास्क, जो भी आपको पता है कि पब्लिक गाइडलाइंस कोविड नाइन्टीन के लिए हैं वो आप सबको फॉलो करनी बहुत ज़रूरी है। सो स्टार्टिंग के टू पॉइंट्स में यही बताया गया है। सोशल डिस्टेंसिंग एंड हाइजीन का भी आपको पूरा ध्यान रखना है अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर, ठीक है। उसके बाद आपको बताया गया है फ्रेंड्स, जब आपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया था, था आपको सेंटर्स अलॉट किए गए थे। सो फ्रेंड्स, वो चेंज हो सकते हैं ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, इसमें रीज़न बताया गया है। बट ये भी बताया गया है, थर्ड पॉइंट आप देखिए, कि university has tried to accommodate such student in a nearby examination centre mentioned in their hall ticket. आपके हॉल टिकट में जो कि आपका वन वीक बिफोर रिलीज़ किया जाएगा, तब आपको बताया जाएगा कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर क्या होने वाला है। इसीलिए आप IGNOU की वेबसाइट से और हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन किसी भी बारे में पानी है तो चैनल से ज़रूर जुड़े रहें और चैनल्स पे वीडियो के द्वारा आप वो पा सकते हैं। यहाँ पर आपको टाइमिंग्स बताई गई हैं फ्रेंड्स। मॉर्निंग सेशन के लिए 10 A M to 1 P M and for the evening session it is 2 P M to 5 P M. Okay, जो ड्यूरेशन है वो क्वेश्चन पेपर पर मेंशन की जाती है कि आपका एग्ज़ाम कितने घंटे का होने वाला है, क्योंकि वो आपके क्रेडिट्स पर भी डिपेंड करता है। ओके, और जो स्टूडेंट्स हैं हॉल टिकट के लिए एलिजिबल हैं फ्रेंड्स, उनकी वेबसाइट पर ही अपडेट कर दिया जाएगा, जैसा मैंने अभी बोला वन वीक बिफोर। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी के बाद कभी भी आपका हॉल टिकट मिल जाएगा। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट फ्रेंड्स ये बताया गया है कि जो आपको हॉल टिकट पर एग्जामिनेशन सेंटर दिया जाएगा उसको भी लास्ट मोमेंट पे चेंज किया जा सकता है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन सिचुएशन और एनी अदर रीज़न। तो आप अपने रीजनल सेंटर से ज़रूर कनेक्टेड रहें, जो भी आपका रिस्पेक्टिव रीजनल सेंटर है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आपका एग्जामिनेशन सेंटर चेंज हो गया और आपको नहीं पता चला और आप उस एग्जामिनेशन सेंटर पर चले गए पुराने वाले पे, तो आपको एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा फ्रेंड्स। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से समझें कि आपका जो हॉल टिकट पर मेंशन किया गया है उसे भी चेंज किया जा सकता है, तो अपने रीजनल सेंटर से ज़रूर कनेक्टेड रहें, वहीं से आपको अपडेट मिलेगा। और फ्रेंड्स लैंग्वेज को लेके स्टूडेंट्स को बहुत कंफ्यूजन होती है कि हम कौन सी लैंग्वेज में अपने एग्जामिनेशन को अटैम्प्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स उसके लिए भी यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शंस में बताया गया है कि आपको जो एग्जामिनेशंस हैं वो अटैम्प्ट करने हैं, आप कर सकते हैं उसी लैंग्वेज में जिसमें आपको क्वेश्चन पेपर दिया गया है, तभी वो एक्सेप्ट होगा। बट उसमें एक और चीज़ आपको बताई गई है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास ऑप्शंस हैं एग्जामिनेशंस को हिंदी मीडियम में अटैम्प्ट करने के लिए फ्रेंड्स, बट वो आपका लैंग्वेज का सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर आपका उर्दू का सब्जेक्ट है तो आप उर्दू में ही लिखेंगे, आप हिंदी या इंग्लिश में कैसे लिख सकते हैं, राइट। सो वही बताया गया है कि जो आपका क्वेश्चन पेपर होता है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स में आता है, जो लैंग्वेज के अलावा सब्जेक्ट्स होते हैं उनके, तो आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। You just have to mention, आपको फ्रंट पेज पे मेंशन करना होता है और फिर आप कर सकते हैं, नो इशू। बट अगर कोई लैंग्वेज का सब्जेक्ट है तो आप उसी लैंग्वेज में ही अटेम्प्ट करेंगे जो आपका कोर्स है, ओके, जिसमें आपका क्वेश्चन पेपर आपको मिला है। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्रोग्राम्स कोड यहाँ पर दिए गए हैं सभी, और ये कंफ्यूजन भी सभी की क्लियर हो चुकी है कि जो एग्जामिनेशंस हैं वो सभी स्टूडेंट्स के होंगे जिन्होंने दिसंबर 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए एग्जाम फॉर्म फिल किया था, उन सभी स्टूडेंट्स के होंगे, ठीक है। फोर्थ ऑफ मार्च से आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट होंगे। अगर आप लैपटॉप यूज़ करते हैं फ्रेंड्स तो आप किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ की प्रेस करेंगे तो यहाँ पर सर्च बार ओपन हो जाता है। जब आप यहाँ पर देखते हैं कि आपका सर्च बार ओपन हो गया, मान लीजिए मेरा एक सब्जेक्ट है M E G one five, so मैं यहाँ पर टाइप करूँगी M E G one five. आप देखेंगे कि जैसे ही मैं टाइप कर रही थी तो सभी सेलेक्ट होते जा रहे थे टेक्स्ट। अब मैंने M E G one five लिखा है तो M E G one five का जो आपका एग्जामिनेशन है वो फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को है। तो जिन भी स्टूडेंट का ये सब्जेक्ट है वो अपनी लिस्ट अकॉर्डिंगली बना सकते हैं। सर्च बार पे आप कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस एफ की प्रेस कर कर फाइंड कर सकते हैं, फाइंड की कर सकते हैं और अपने प्रोग्राम्स के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स datesheet बना लीजिए, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि IGNOU की तरफ से इस datesheet को टेंटेटिव datesheet नहीं बताया गया है। हो सकता है कि इसमें कोई माइनर चेंजेस IGNOU की तरफ से आ जाए, पर इसको टेंटेटिव datesheet नहीं बताया गया है। Date sheet for December 2021 term and examination ये आपकी फाइनल datesheet है फ्रेंड्स, जो IGNOU की तरफ से रिलीज़ की गई है। ओके, तो मैंने आपको बता दिया है कि आप किस तरह से अपने सब्जेक्ट्स को फाइंड कर सकते हैं और लास्ट डेट भी आप देख सकते हैं इलेवेंथ अप्रैल 2022 मंडे को आपके एग्जामिनेशंस ख़त्म होंगे। ओके, तो पूरा डिटेल में मैंने आपको इस वीडियो में समझाया है कि आपकी datesheet में क्या बताया गया है और आप किस तरह से अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, प्रोग्राम कोर्स के अकॉर्डिंग datesheet नोट कर सकते हैं। इंस्ट्रक्शंस भी मैंने आपको डिटेल्स में समझाई हैं। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी फ्रेंड्स। इसको सभी फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है सभी स्टूडेंट्स के लिए, इसको जानना बहुत ज़रूरी है। चैनल के साथ जुड़े रहिए फ्रेंड्स, जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।